हेलो दोस्तों वेलकम है आपका इस चैनल पर मध्यप्रदेश के सीगम सिवरा सिंग चोहान जी ने मुख्य मंतरी सीखो कमाओ योजना शुरू की है इस योजना का नाम पहले मुख्य मंतरी कौसल कमाओ योजना था तो हम इस वीडियो में इस योजना के बारे में जानेंगे इस योजना में किन-किन कोर्स के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी यह भी जानेंगे और रेजिस्ट्रेशन के समय जी मेल पर OTP आने की समस्या के बारे में भी जानेंगे तो दोस्तो इस योजना में भाग लेने वाले युवाओं को उनकी सेच्रिक योगिता के अनुसार ट्रेनिंग दी जाएगी जो कि 6 माय, 9 माय या 1 साल तक के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी और यही नहीं ट्रेनिंग के समय प्रती माय युवाओं को सहाया करुदान रासी भी ज़रूरी है, 18 से 29 उम्र तक के लोग इस योजना का लाब ले सकते हैं, यह भी ज़रूरी है कि योजना के लिए रजिस्ट्रेशन करते समय आपके पास कोई सरकारी नौकरी नहीं होनी चाहिए पर योजना के रिजिस्ट्रेशन के बाद अगर आपको सरकारी नौकरी मिल जाती है तो आप इस योजना को छोड़ सकते हैं जैसा कि मैंने बताया कि ट्रेणिंग के समय सहाय कनुदान रासी भी दी जाएगी तो बार्मी पास वालों को हर महीने 8000 रुपए मिलेंगे आई टी आई पास वालों को हर महीने 8500 रुपए मिलेंगे डिपलोमा धारी को 9000 रुपए हर महीने मिलेंगे और ग्रेजुट या पोस्ट ग्रेजुट वालों को हर महीने 10,000 रुपए स्टाइम पेट के रूप में मिलेंगे यह रासी सीधे आपके बैंक खाते में आएगी इस योजना का उद्देश यही है कि युवाओं को ट्रेडिंग दे कर उन्हें रोजगार के लिए योग्य बनाया जाए तो अगर आप इच्छुक हैं तो आईए आप कोर्स के बारे में जाने तो 46 छेत्रों एवं 703 कोर्स उपलब्द हैं आप अपनी स्टेशलिक योगिता के अनुसार कोई साभी कोर्स ले सकते हैं 46 छेत्रों में जो प्रमुक छेत्र हैं तो आपको सारे कोर्स की जानकारी मिल जाएगी इस योजनाय में सरकारी संस्था से लेकर प्राइविट संस्थानों में भी ट्रेनिंग दी जा सकती है ट्रेनिंग खत्म होने के बाद आपको अपनी स्किल के अनुसार रोजगार मिलने के मौके बढ़ जाएंगे अब अगर आपको registration प्रक्रिया के बारे में जानना है तो इसके लिए भी एक वीडियो का लिंक मैंने description में दिया हुआ है उस पर click करके आप registration प्रक्रिया के बारे में step by step जान सकते हैं registration के लिए आपको इस website में जाना होगा इस website की link भी description में है अब बात करते हैं कि कुछ लोगों को रेजिस्ट्रेशन के समय जीमेल पर OTP आने में समस्या हो रही है तो इसके लिए आप OTP का मैसेज जीमेल के स्पैम बॉक्स में जरूर चेक करिए हो सकता है कि OTP का मेल स्पैम बॉक्स में आया हो अब जानते हैं कि आपको क्या दस्तेवेज ये डाकुमेंट्स की ज़रुत पड़ेगी तो आपको अधार कार्ड, समगर आईडी और इसमें रेजिस्टर मोबाईल नमबर आपके बैंक खाते का पासबुक, हाई स्कूल मार्क सीट, बार्मी की मार्क सीट और उसके अलावा उन सभी सेचलिक योगिताओं की मार्क सीट जो आपके पास है जो डाकुमेंट्स अपलोड किये जाएंगे वो पीडियाफ फॉर्मिट में होने चाहिए और उनका साइज 500 केवी से अधिक नहीं होना चाहिए तो दोस्तों ये थी इस योजना की महत्व पूछ जानकारी यदि आपको कोई डाउट है तो कमेंट में जरूर पूछें आप फेस्बूक और ट्विटर पर फॉलो करके भी वहां भी पूछ सकते हैं लिंक डिस्क्रिप्सन में है और ये जनकारीों के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए वीडियो गर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिए और ये जनकारी दूसरों तक पहुचाने के लिए वीडियो को सेर भी जरूर करिए Have a nice day